English सीखने के लिए क्या ज़रूरी है, क्या ऐसा करें कि हम English पे कमांड बना सकें। तो English ही नहीं, दुनिया की कोई सी भी भाषा को अगर सीखना है तो दो चीज़ें बहुत बड़ी और बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होती हैं। एक है ग्रामर और दूसरी है उसकी वोकेबलरी यानी कि मीनिंग। यहाँ पर मैं Raghvendra Pal आपको English सिखाता हूँ, English की एक एक एक्टिविटी आपसे परिचित करवाता हूँ। तो क्यों ना वोकेब्स पे भी मैं पूरा ध्यान दूँ। ग्रामर पे तो देता ही देता हूँ, वोकेब्स पे भी मैं पूरा ध्यान दूंगा। इसीलिए आपकी डिमांड पर 50 ऐसे सेंटेंसेस लेकर आ गया हूँ जो हमारी जनरल लाइफ में यूज होते हैं। मैं आपको 50 सेंटेंस का ये वीडियो दो पार्ट में बताऊंगा। ये पार्ट फर्स्ट है, फिर पार्ट सेकंड भी आएगा। 25 आज आपको Daily uses sentences देखने को मिलेंगे और साथ-साथ में आपको एग्जाम्पल भी देखने को मिलेगा कि हमें उसका यूज कैसे करना है। तो चलिए शुरुआत करते हैं और आज 25 सेंटेंस वन बाय वन देखते हैं, प्रैक्टिस करते हैं। आपको प्रैक्टिस भी करनी है और साथ-साथ में एग्जाम्पल भी समझते हैं।
पहला सेंटेंस है पे एवरी फार्थिंग। इसका मतलब होता है कौड़ी कौड़ी चुकाना। अब इसको यूज कैसे करेंगे? I paid every farthing, मैंने कौड़ी कौड़ी चुका दी। दूसरा सेंटेंस है सेव एवरी फार्थिंग। इसका मतलब होता है कौड़ी कौड़ी बचाना। एक सेंटेंस बना के दिखाता हूँ। He saved every farthing from his salary. उसने अपनी सैलरी से कौड़ी कौड़ी बचाई और बचाना भी चाहिए हमें। तीसरा सेंटेंस है वेन एफर्ट्स, बेकार प्रयास। इसको तो कई बार यूज करते हैं। जैसे they prove to be vain efforts totally. उन्होंने जो प्रयास किए वो टोटली यानी पूरी तरह से बेकार प्रयास साबित हुए। फोर्थ क्वेश्चन है वेन होप्स। वेन होप्स मतलब क्या होता है? बेकार आशाएं। जैसे एक सेंटेंस बनाते हैं, why do you have vain hopes when you are careless. आपके जब आप केयरलेस हो तो फिर फालतू की आशाएं क्यों कर रखी हैं? जब आप केयरफुल हो जाओगे तब आशा आशाएं करो, है ना। फिफ्थ क्वेश्चन प्रिवलेंट कस्टम। इसका मतलब क्या होता है? प्रचलित प्रथा। कोई प्रथा जो है वो प्रचलित आ, होती आ रही है, बहुत सारी ऐसी प्रथाएं हैं। जैसे एक सेंटेंस देख लेते हैं, some of prevalent custom misguide people. कुछ ऐसे कस्टम्स होते हैं, प्रचलित प्रथाएं होती हैं जो कहीं ना कहीं लोगों को मिसगाइड भी करती हैं। Next six question, in the lap of nature, प्रकृति की गोद में। इसका एक सेंटेंस बना लेते हैं, I really enjoyed in the lap of nature. मैंने प्रकृति की गोद में वास्तव में बहुत एंजॉय किया। नेक्स्ट है seventh sentence, go by the book, नियम अनुसार चलना।
हमें नियम के अनुसार तो चलना ही चाहिए, जीवन में कुछ नियम बनाने चाहिए। तो we must go by the book to get success, यानी कि सफलता पाने के लिए हमें नियम अनुसार चलना चाहिए। नेक्स्ट है वाइड ऑफ द मार्क, विषय से हटकर, यानी कि कभी हम किसी विषय से थोड़ा हटके बात करते हैं तो वाइड ऑफ द मार्क एक सेंटेंस का भी बना लेते हैं। I always thought wide of the mark, मैं दूसरों से हट के सोचता हूँ और सोचना भी चाहिए। Next ninth, hit the jackpot, खजाना हाथ लगना। अब आपकी नज़र में खजाना कुछ भी हो सकता है, हो सकता है आपकी नज़र में नॉलेज खजाना हो, पैसा खजाना हो, वो आपके ऊपर डिपेंड है। तो एक सेंटेंस बनाते हैं, I hit the real jackpot when I started getting knowledge. मैंने वास्तव में खजाना मेरे हाथ लगा जब मैं नॉलेज गेट करने लगा, प्राप्त करने लगा। तो नॉलेज तो रियल खजाना है ही। आगे बढ़ते हैं, tenth, catch red handed. Catch red handed मतलब क्या होता है? रंगे हाथों पकड़ना। I caught him red handed to steal, मैंने उसको चोरी करते हुए रंगे हाथों पकड़ा। नेक्स्ट इलेवेंथ है क्राई फॉर द मून, असंभव बात की इच्छा करना। तो कई बार हम लोग क्या करते हैं, ऐसी इच्छा करते हैं जो संभव ही नहीं है, जैसे चाँद तोड़ लो, आप चाँद थोड़ी तोड़ के ला सकते हो, है ना। तो ही sometimes cry for the moon, ये हमारा एक एग्जाम्पल हो सकता है कि कभी-कभी वो क्या करता है, असंभव बात की इच्छा करता है। Twelfth, dance on the tune of, किसी के इशारे पर नाचना। अब कई लोग, अ, किसी के इशारे पर नाचते हैं, जैसे ज़्यादातर ऐसा देखा गया है कि पति पत्नी के इशारे पर नाचता है या फिर पत्नी पति के इशारे पर नाचती है। तो एग्जाम्पल है, he dances on the tune of his wife, वो अपने वाइफ के इशारे पे नाचता है। नेक्स्ट है thirteen, from A to Z, शुरू से अंत तक। इसको कैसे बनाएँगे, he try to know A to Z about that, उसने ए टू जेड जानना चाहा उसके बारे में, यानी कि शुरू से लेके अंत तक जानना चाहा। Fourteen, flare up with anger, गुस्से से लाल पीला होना। जब हमें गुस्सा आती है तो हम गुस्से से लाल पीले हो जाते हैं, तो उसको फ्लेयर अप विद एंगर बोलते हैं। जैसे एक सेंटेंस बनाते हैं, he flared up with anger at your fault, तुम्हारी फॉल्ट पे, तुम्हारी गलती पे वो गुस्से से लाल पीला हो गया। Next fifteen, fall in love, प्यार हो जाना। हमें कभी किसी से प्यार हो जाता है तो उसके लिए फॉल इन लव का प्रयोग करते हैं। जैसे I fell in love of her, मुझे उससे प्यार हो गया है। Sixteen, for the sake of, के खातिर, किसी के खातिर कोई काम करना। जैसे I did it for the sake of my parents only, मैंने ये किया सिर्फ और सिर्फ अपने पेरेंट्स की खातिर, अपने माता पिता की खातिर। Seventeen, from head to toe, sir से पाँव तक। He indulged in corruption from head to toe, वो भ्रष्टाचार में सर से लेके पाँव तक पूरी तरह से लिप्त है।
एटीन, फेयर वेदर फ्रेंड, इसका मतलब क्या होता है? मतलबी दोस्त। तो हमें आप कभी मतलबी दोस्त नहीं बनाने चाहिए। देखो भले ही कम दोस्त रखो लेकिन अच्छे रखो। तो we must not have fair weather friend, हमारे पास बिल्कुल भी मतलबी दोस्त नहीं होना चाहिए। नाइनटीन, फॉर नो रीज़न, यूँ ही। अब कई बार अपन लोग बोलते हैं, जैसे आपसे पूछा गया क्यों आप क्लास से एब्सेंट क्यों थे, तो आपने बोला फॉर नो रीज़न, यूँ ही। जैसे एक एग्जांपल और देख लेते हैं, I was absent for no reason, मैं किसी मतलब यूँ ही एब्सेंट हो गया, कोई कारण तो था नहीं। Twentieth, from the core to heart, तहे दिल से। कभी हम तहे दिल से धन्यवाद देते हैं, किसी का शुक्रिया करते हैं, तो हम लोग इसमें from the core to heart का यूज करते हैं। तो इसमें कैसे बनाएंगे? I want to thank you from the core to my heart, मैं अपने बिल्कुल तहे दिल से आपको धन्यवाद देना चाहता हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी फर्स्ट यानी कि twenty one, get a sea of troubles, इसका मतलब क्या होता है? एक के बाद एक मुसीबत, बहुत सारी मुसीबत आ जाना, उसको बोलते हैं get a sea of troubles. जैसे in bad time we get a sea of troubles, जब हमारा समय ख़राब चले ना तो मुसीबतों का पहाड़ लग जाता है, तो इसलिए in bad time we get a sea of troubles, यानी बहुत सारी समस्याएं आती हैं। ट्वेंटी टू, गेट रिड ऑफ, मतलब छुटकारा पाना। किसी से हमें छुटकारा पाना है, जैसे हो सकता है बुरी आदत से आपको छुटकारा पाना हो, तो आप क्या बोलो, I want to get rid of all my bad habits, यानी कि मैं अपनी सारी बुरी आदतों से छुटकारा पाना चाहता हूँ। ट्वेंटी थर्ड, गॉड सेंट, भगवान की देन। इसको कैसे बोलेंगे भैया? Whatever I have is only God sent, मेरे पास जो भी है सब भगवान की देन है। ट्वेंटी फोर, हैंड पैक्ड हस्बैंड, जोरू का गुलाम। जो लोग जोरू के गुलाम होते हैं, पत्नी की बात मानते रहते हैं। देखो बात मानना तो अच्छी बात है, लेकिन बहुत ज़्यादा एकदम चापलूसी करना, उसको बोलते हैं जोरू का गुलाम। तो क्या होगा? He is hand packed husband, वो क्या है? हैंड पैक्ड हस्बैंड है। नेक्स्ट है ट्वेंटी फाइव, हाफ हार्टेड, अधूरे दिल से। अधूरे दिल से मतलब पूरे मन से नहीं करना। जैसे we don't have to do any work half hearted, हमें कोई भी काम अधूरे दिल से नहीं करना चाहिए। अगर मन लग रहा है तो ही करो, वरना उसे छोड़ दो। तो ये थे ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस।
तो देखा आपने किस तरह से हमने 25 सेंटेंसेस पढ़े। अब इनकी प्रैक्टिस करना आपके हाथ में है। आप इनकी प्रैक्टिस करें, अच्छे से कमांड बनाएं और अपने डेली यूज में इसको लेकर आएं। अब मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, जो सेकंड पार्ट होगा उसमें फिर से 25 ऐसे सेंटेंसेस बताऊंगा जो डेली यूज में कहीं ना कहीं यूज होते हैं एग्जाम्पल्स के साथ। तो मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको मेरा चैनल अच्छा लगता है तो कृपया करके उसको सब्सक्राइब करें, क्योंकि जब तक आप सब्सक्राइब नहीं करोगे तो आपको वीडियो का नोटिफिकेशन नहीं मिलेगा, आपको पता ही नहीं चलेगा कि सर ने वीडियो डाला है कि नहीं डाला है। इसलिए इसको सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक और शेयर ज़रूर करें, क्योंकि दूसरों का भी भला हो सके, और लाइक करोगे तो मुझे भी अच्छा लगेगा। चलिए मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much, thanks a lot.